नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से TargetOn alok online institute में। उम्मीद करता हूँ कि बढ़िया होंगे और अच्छे तरीके से आप सभी अपनी परीक्षाओं के लिए तैयारी होंगे। आज मैं आपसे मुलाकात कर रहा हूँ एक नई परीक्षा के लिए जिसमें आपसे जीएस पूछा जाता है, एलटी ग्रेड की परीक्षा। एक ऐसी परीक्षा है जिसमें विषय के ज्ञान के साथ साथ जो आपका विषय होता है उसके साथ साथ आपसे जीएस भी पूछी जाती है। अर्थात अगर हम जीएस में बात करते हैं तो हिस्ट्री है, Geography है, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स है, साइंस है और आपका करंट अफेयर्स है, साथ ही साथ भाग गणित के बीच में रहते हैं। ठीक है, तो मेरे नाम और मेरे काम दोनों से आप बखूबी परिचित होंगे। नाम मेरा गौरव निरंजन है और आपको मैं TargetOn alok ऑनलाइन संस्थान में भूगोल एवं पर्यावरण पढ़ाता हूँ। सबसे पहले अगर एक नजर में डालता हूं कि एलटी ग्रेड की जो एग्जाम है, एलटी ग्रेड एग्जाम में जो जीएस है उसमें Geography के कौन-कौन से सेगमेंट हैं और कहां-कहां से प्रश्न बनते हैं। तो काफी रिसर्च करने के बाद एक पाठ्यक्रम मुझे ये मिला है, भारत का राजनैतिक, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल। देखिएगा, कहने को एक लाइन में लिख दिया गया भारत का राजनैतिक, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल। राजनैतिक भूगोल का मतलब है भारत के राज्य, भारत के पड़ोसी देश, भारत की सीमाएं, है ना, इन सभी के बारे में पढ़ना है। सामाजिक का मतलब है भारत की जनजातीय व्यवस्था कैसी है, भारत कहां पर किस प्रकार की जनजातियां पाई जाती हैं, इसके बारे में हमें जानकारी एकत्रित करनी है। और आर्थिक भूगोल यानी वाणिज्य है, व्यापार है, कृषि है, खनिज संसाधन है, साथ ही साथ आपके खनिज संसाधन के साथ और क्या है, खनिज संसाधन के साथ साथ परिवहन है, इन सभी की बातचीत भी यहाँ पर करनी होती है। कृषि, व्यापार एवं वाणिज्य अलग से लिखा है। यहाँ पर नवीनतम आंकड़े के आ, केसर उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन सा है, तंबाकू उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन सा है, फूलों के उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन सा है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं कृषि व्यापार से संबंधित। विश्व भूगोल के संदर्भ में एक सामान्य जानकारी की आवश्यकता होती है कि सामान्य जानकारी होनी चाहिए विश्व भूगोल के संदर्भ में। और इसमें एक पॉइंट मैं लिखना भूल गया हूं, भारत का भौतिक भूगोल, भौतिक भूगोल, भारत का भौतिक भूगोल, भारत के भौतिक भूगोल की अगर हम बात करते हैं, भारत का भौतिक भूगोल, तो भारत के भौतिक भूगोल के अंतर्गत क्या पढ़ना होता है, पर्वत हैं, पठार हैं, महाद्वीप हैं, ठीक है, घाट हैं, तटीय मैदान हैं, द्वीप समूह हैं, दर्रे हैं, झीलें हैं, तो इन सभी का अध्ययन करना है भौतिक भूगोल के अंतर्गत। अगर इस पाठ्यक्रम में अगर आप देखें तो यहाँ पर अगर मैं भूगोल के पाठ्यक्रम के दो रूप देखूं कि एक भारत का भूगोल और एक विश्व का भूगोल, एक भारत का भूगोल देखूं और एक देखूं मैं आपका विश्व का भूगोल, विश्व का भूगोल, तो यहाँ पर विश्व का भूगोल, तो यहाँ पर भारत के भूगोल से प्रश्न ज्यादा बनते हैं क्योंकि सिलेबस भारत के भूगोल का ही ज्यादा है। तो इसीलिए जो मैं आपकी ये डेमो क्लास संचालित कर रहा हूं, डेमो क्लास जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, इसमें भी हम लोग भारत के भूगोल से ही पढ़ना प्रारंभ करते हैं। भारत के भूगोल में जो पहला चैप्टर होता है, अमूमन आप में से अधिकांश छात्र छात्राएँ जो मेरे वीडियो देखते रहते हैं लगातार, उस इस, वो इस टॉपिक से मेरी पढ़ाने की कार्यशैली से बखूबी परिचित होंगे। अगर मैं भारत के भूगोल से स्टार्ट इसलिए कर रहा हूँ, अगर मैं, अगर आप कहेंगे कि सर क्यों भारत के भूगोल से स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ से प्रश्नों के आने की संभावना अधिक है, ठीक है? यहाँ से अच्छे खासे प्रश्न बनते हैं और विश्व भूगोल से सामान्य जानकारी चाहिए विश्व भूगोल के संदर्भ में। वह भी करंट का ज्यादा पूछ लेता है, किसी देश के साथ हमारे प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति महोदय ने मुलाकात की किसी देश के राष्ट्रपति के साथ या किसी देश की यात्रा की तो वहां की राजधानी पूछ लेगा, वहां की नदी पूछ लेगा, वहां के पर्वत पूछ लेगा, वहां का कोई स्टेडियम पूछ लेगा, इस प्रकार से। तो भारत के भूगोल से मैं स्टार्ट करता हूं। भारत के भूगोल में देखिएगा, मैंने भारत का परिचय पहला टॉपिक जो है, अमूमन मैं यही टॉपिक पहला पढ़ाता हूं, क्योंकि पहला टॉपिक भारत का परिचय इंट्रोडक्शन ऑफ इंडिया पढ़ाने से फायदा क्या है, भारत का परिचय पढ़ने से फायदा क्या है, आपको पढ़ने से क्या फायदा और मुझे पढ़ाने से क्या फायदा है। यह यह एक ऐसा टॉपिक है, यह एक ऐसा चैप्टर है जो एक आधारभूत समझ विकसित कर देता है कि वास्तव में हमें क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, ठीक है। इसलिए मैं अमूमन यही टॉपिक प्रारंभ करता हूं सबसे पहले। इस बात को भी ध्यान में रखकर मैं यह टॉपिक सबसे पहले पढ़ाता हूं आपको कि बहुत सारे नए बच्चे जो मुझसे जुड़ेंगे, जो कहेंगे सर बिल्कुल बेसिक से पढ़ाना स्टार्ट कीजिएगा, तो एक बेसिक भी हो जाएगा और एक अच्छा टॉपिक है जिससे आपकी समझ विकसित हो सकती है। तो दो दो लाभ हैं, इसलिए टॉपिक को प्रारंभ करता हूं, ठीक है। भारत के परिचय यानी भारत के बारे में समझना है सबसे पहले। तो अगर हम भारत का परिचय की बात करते हैं तो भारत के परिचय की बात की जाए तो सबसे पहले इसमें हम देखते हैं कि भारत की स्थिति क्या है, इसमें कौन-कौन से पॉइंट पर बात की जाएगी, भारत की स्थिति के बारे, बारे में, भारत की लोकेशन के बारे में बात की जाती है। उसके बाद भारत में राज्यों की संख्या कितनी है, राज्यों के संदर्भ में बात की जाएगी। राज्य के बाद किसके संदर्भ में बात की जाती है, केंद्र शासित राज्यों के संदर्भ में कि भारत के कौन-कौन से केंद्र शासित राज्य हैं, क्या उनकी विशेषताएं हैं। केंद्र शासित राज्यों को पढ़ने के बाद हम लोग बातचीत करेंगे भारत के पड़ोसी देश, कौन से देश, भारत के पड़ोसी देशों के संदर्भ में कि कौन-कौन से भारत के पड़ोसी देश हैं, किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी सीमा बनती है, किसके साथ भारत सीमा नहीं बनाता है, किसके साथ सबसे छोटी सीमा बनती है, इन सभी बातों पर, आ, इन सभी बिंदुओं पर बातचीत करेंगे। उसके बाद हमारी किस देश से कौन सी सीमा है, सीमाएं, ठीक है, भारत की बाउंड्रीज, भारत की सीमाएं पढ़ेंगे। और भारत की सीमाएं पढ़ने के साथ साथ इसी में महत्वपूर्ण चैनल आ जाते हैं। आठ डिग्री चैनल किस किस के मध्य है, पाल्क जलडमरू मध्य किसके मध्य है, डंकन पैसेज किसके मध्य है, ग्रेट चैनल किसके मध्य है। तो इन सभी बातों का या इन सभी बिंदुओं को इस टॉपिक में हम लोग पढ़ते हैं। तो महत्वपूर्ण है टॉपिक और इतने सारे पॉइंट इससे हम लोग कवर करेंगे। भारत की स्थिति क्या है, राज्य क्या है, भारत में कितने राज्य हैं, क्या उनकी लोकेशन है, केंद्र शासित राज्य, पड़ोसी और उनकी सीमाएं, ठीक है। तो प्रारंभ करूं।
अगर सबसे पहले हम भारत की स्थिति की बात करते हैं कि सर भारत की लोकेशन कहाँ है, भारत कहाँ पर लोकेटेड है, भारत की अवस्थिति कहाँ है, तो अगर मैं भारत की स्थिति की सबसे पहले बात करता हूँ या भारत की अवस्थिति की सबसे पहले बात करता हूँ तो बात आती है कि सर हम अवस्थिति या लोकेशन कहाँ पर मेजर करेंगे, भारत की स्थिति या भारत की अवस्थिति को कहाँ पर मापेंगे, तो मैं आपसे कहूँगा दो स्थानों पर हम मापेंगे, यानी दो प्रकार से हम भारत की स्थिति का अध्ययन करते हैं। एक तो अध्ययन करते हैं ग्लोब पर, जो हमारी पृथ्वी है उस पृथ्वी में भारत कहाँ है, और एक अध्ययन करते हैं महाद्वीप के आधार पर कि महाद्वीप में भारत की स्थिति क्या है। ठीक है, तो देखिएगा भारत की, भारत की अगर हम स्थिति की बात करते हैं, भारत की स्थिति, भारत की स्थिति, तो देखिएगा यहाँ पर अगर भारत की स्थिति की बात की जाती है तो दो स्थानों पर हम भारत की स्थिति को मेजर करते हैं, मापते हैं। एक कहाँ पर मापते हैं तो ग्लोब पर। ग्लोब क्या है? पृथ्वी के छोटे से रूप को, पृथ्वी के छोटे रूप को हम क्या कहते हैं? ग्लोब कहते हैं। एक तो भारत की स्थिति हम ग्लोब पर मापेंगे और दूसरी भारत की स्थिति हम कहाँ मापते हैं तो दूसरी भारत की स्थिति हम मापते हैं महाद्वीप पर, ग्लोब पर। और ग्लोब के साथ साथ कहाँ पर मापेंगे? ग्लोब के साथ साथ मापेंगे महाद्वीप पर। ग्लोब है ना, पृथ्वी के छोटे रूप को हम ग्लोब कहते हैं। पृथ्वी के छोटे रूप को, छोटे रूप को ग्लोब कहा जाता है, ग्लोब कहा जाता है। ठीक है, तो हम ग्लोब पर सबसे पहले पृथ्वी के छोटे रूप को ग्लोब कहा जाता है। भारत की स्थिति हम ग्लोब पर देखने चल रहे हैं कि आखिर भारत ग्लोब में कहाँ पर है। ठीक है, चलो इस प्रकार से देखिएगा, यह हमारी पृथ्वी है, अर्थात यह हमारा ग्लोब है। ये हमने ग्लोब बना दिया, यह हमने क्या बना दिया, तो हमने बना दिया इसी ग्लोब को। ग्लोब के बीचों बीच से एक रेखा गुजरती है, ग्लोब के बीचों बीच से एक रेखा गुजरती है, बखूबी जानते हैं। यह भारत को दो बराबर भागों में विभाजित करती है। इस रेखा का नाम क्या है? पृथ्वी के बीचों बीच से होकर गुजरती है, इसलिए इसे भूमध्य रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं? इसलिए नाम दिया जाता है भूमध्य रेखा, या इसका एक नाम और है, एक नाम इसका क्या है? विषुवत रेखा।
क्या इसका एक नाम और है? विषुवत रेखा। इंग्लिश में इसे इक्वेटर कहा जाता है। इक्वेटर जो है वह इक्वल शब्द से मिलकर बना है। इक्वल मतलब होता है दो बराबर भाग। इक्वल का मतलब क्या होता है? इक्वल का मतलब होता है दो बराबर भाग। तो एक ऐसी काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है, तो ऐसी काल्पनिक रेखा को हम भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा या फिर इक्वेटर के नाम से जानते हैं। इस रेखा के ऊपर वाला आधा भाग जो है, इस वाले भाग को हम नॉर्थ हेमिस्फीयर अर्थात उत्तरी गोलार्ध कहते हैं। ऊपर वाला जो आधा भाग है इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं उत्तरी गोलार्ध, नॉर्थ हेमिस्फीयर। और नीचे वाला जो आधा भाग है इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है साउथ हेमिस्फीयर यानी दक्षिणी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध और उत्तरी गोलार्ध के साथ साथ कौन सा गोलार्ध है? दक्षिणी गोलार्ध। अब भारत या तो उत्तरी गोलार्ध में है, दक्षिणी गोलार्ध में है। हमने पृथ्वी का अर्थात ग्लोब का वर्गीकरण किया, विभाजन किया उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में। तो भारत या तो उत्तरी गोलार्ध में है या दक्षिणी गोलार्ध में है। बखूबी आप जानते होंगे कि सर भारत तो उत्तरी गोलार्ध में है, लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि भारत उत्तरी गोलार्ध में है, कैसे मालूम, या कैसे आप स्पष्ट कर सकते हैं, कैसे किसी को बता सकते हैं कि भारत उत्तरी गोलार्ध में है, तो आप कहेंगे यहां पर क्या, आप ये कहेंगे कि भारत के बीचों बीच में यहां से उत्तरी गोलार्ध में यहां पर एक रेखा है, इस रेखा का मान जो है वो साढ़े तेईस डिग्री है। इसका मान बताना आपको भूल गए हैं। विषुवत रेखा का मान जीरो डिग्री होता है। कितना होता है? जीरो डिग्री अक्षांश, जीरो डिग्री अक्षांश, ए जीरो डिग्री अक्षांश है। उत्तरी गोलार्ध में एक रेखा है, उत्तरी गोलार्ध में जो रेखा है इस रेखा का मान साढ़े तेईस डिग्री है। कितना है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तर। और साढ़े तेईस डिग्री उत्तर को क्या नाम दिया जाता है? तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तर जो रेखा होती है इसको नाम दिया जाता है कर्क रेखा। इसको क्या नाम दिया जाता है? इसको नाम दिया जाता है कर्क रेखा। इसी प्रकार दक्षिणी गोलार्ध में भी एक रेखा होती है। दक्षिणी गोलार्ध में जो रेखा है इस रेखा का भी मान कितना है? इस रेखा का भी मान है साढ़े तेईस डिग्री एस। एस मतलब दक्षिण। और इसको क्या नाम दिया जाता है? इसको नाम दिया जाता है मकर रेखा। इसको क्या नाम दिया जाता है? इसको नाम दिया जाता है मकर रेखा। एक कर्क रेखा हो गई, एक मकर रेखा, ठीक है, चलेगा। तो कर्क रेखा उत्तरी गोलार्ध में है। सर कैसे मालूम? क्योंकि इसके आगे देखिए एन लिखा है। मकर रेखा दक्षिणी गोलार्ध में है, कैसे मालूम? इसके आगे एस लिखा है। यानी उत्तरी गोलार्ध में जो भी रेखाएं होंगी उनके आगे हम एन लिखेंगे। उत्तरी एन का मतलब है नॉर्थ। जो भी रेखाएं उत्तरी गोलार्ध में होंगी या उत्तरी गोलार्ध में जो भी अक्षांश रेखाएं खींची जाएंगी उनके आगे हम एन लिखते हैं, एन मतलब है नॉर्थ, ठीक है, देखिएगा समझिएगा। अब भारत देश कहाँ है? भारत देश उत्तरी गोलार्ध में है, दक्षिणी गोलार्ध में है? तो बचपन से पढ़ते आए हैं, अगर नहीं पढ़े हैं तो आज समझ लीजिएगा। भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा गुजरती है। भारत के बीचों बीच से एक महत्वपूर्ण रेखा गुजरती है जिसका नाम है कर्क रेखा। तो अगर भारत के बीच से मैं कर्क रेखा गुजारूं तो इस प्रकार से, अगर भारत के बीचों बीच से मैं कर्क रेखा गुजारूं तो इस प्रकार से गुजरेगी कर्क रेखा, है ना? इस प्रकार से गुजरेगी। तो भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा का मान साढ़े तेईस डिग्री एन है, अर्थात भारत के बीच से एन रेखा गुजरती है। एन मतलब साढ़े तेईस डिग्री एन की बात कर रहे हैं, कर्क रेखा। और एन में यहाँ पर एन का अर्थ है उत्तर, तो हम कह सकते हैं कि भारत उत्तरी गोलार्ध में है। भारत कहाँ पर है? उत्तरी गोलार्ध में है। अब देखिएगा यहाँ पर एलटी ग्रेड की परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि विषुवत रेखा के, भारत की स्थिति है। क्वेश्चन है भारत की स्थिति है विषुवत रेखा के उत्तर में, विषुवत रेखा के दक्षिण में, विषुवत रेखा के पूर्व में या विषुवत रेखा के पश्चिम में। तो विषुवत रेखा पृथ्वी को उत्तर और दक्षिण में बांटती है, पूर्व और पश्चिम में नहीं बांटती। तो या तो भारत उत्तर में हो गया या दक्षिण में, तो भारत की स्थिति उत्तर में है, भारत उत्तरी गोलार्ध में है। अक्षांश रेखा के आधार पर जो भी पृथ्वी पर क्षैतिज रेखाएँ खींची जाएँगी ये सभी अक्षांश रेखा होंगी और अक्षांश रेखा के आधार पर भारत उत्तरी गोलार्ध में है। अक्षांश रेखाओं के आधार पर भारत कहाँ है? उत्तरी गोलार्ध में है। ठीक है, चलिए तो एक बात तो हमें समझ में आ गई कि अक्षांश रेखा के आधार पर भारत जो है वो उत्तरी गोलार्ध में है। यहाँ पर लिख भी लेते हैं, अक्षांश के आधार पर, अक्षांश के आधार पर भारत उत्तरी गोलार्ध में है, भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है या भारत उत्तरी गोलार्ध का देश है, भारत उत्तरी गोलार्ध का देश है, उत्तरी गोलार्ध का देश है। अक्षांश के आधार पर भारत कहाँ का देश है? उत्तरी गोलार्ध का देश है। तो सर केवल अक्षांश, अक्षांश के अलावा एक और महत्वपूर्ण रेखाएँ होती हैं जिनको बोलते हैं देशांतर रेखा, जिनको क्या नाम दिया जाता है? देशांतर रेखाएँ या देशांतर रेखा। ये हमारी पृथ्वी है। अब एक रेखा है जो पृथ्वी को लंबवत रूप से दो भागों में बांटती है। एक रेखा है जो पृथ्वी को लंबवत रूप से दो भागों में बांटती है। इस रेखा का मान है ज़ीरो डिग्री देशांतर। इस रेखा का मान क्या है? ज़ीरो डिग्री देशांतर। नाम इसका क्या है? इसका नाम है प्रधान यामोत्तर रेखा। क्या नाम है इसका? तो इसका नाम है प्रधान यामोत्तर रेखा। यही लंदन से होकर गुजरती है, जीएमटी ग्रीनविच टाइमलाइन भी बोलते हैं। तो ज़ीरो डिग्री देशांतर प्रधान यामोत्तर रेखा। यह भी पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। इस रेखा के आगे वाला जो भाग है इसको हम पूर्वी गोलार्ध कहते हैं, पूर्वी गोलार्ध। और पूर्वी गोलार्ध जो होता है, पूर्वी गोलार्ध, इसको हम लोग एन से, पूर्वी गोलार्ध है, इसको हम लोग ई से रिप्रेजेंट करेंगे, ई मतलब ईस्ट।
पीछे वाला, अगर आगे वाला पूर्वी है तो ज़ाहिर सी बात है कि पीछे वाला जो आधा भाग है, यह पश्चिमी गोलार्ध होगा। कौन सा गोलार्ध होगा? पश्चिमी गोलार्ध होगा। और पश्चिमी गोलार्ध को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे? डब्लू से। पश्चिमी गोलार्ध को किससे रिप्रेजेंट करेंगे? डब्लू से। यहाँ पर क्या था? यहाँ पर ए वाला नॉर्थ साउथ था और यहाँ पर ए नॉर्थ था। अब क्या? अब एक पूर्व है, एक पश्चिम है, ठीक है? तो जो भी लंबवत रेखाएँ खींची जाएँगी पृथ्वी पर, वो सभी लंबवत रेखाएँ देशांतर रेखाएँ कहलाएँगी। अब हमें समझना है कि देशांतर रेखा के आधार पर भारत कहाँ है। तो देखिएगा, ये जो ज़ीरो डिग्री देशांतर है, यह कई सारे देशों से होकर गुजरती है। लंदन है, फ्रांस है, स्पेन है, बर्किना फासो है। महत्वपूर्ण है लंदन। लंदन से होकर गुजरती है। लंदन क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि लंदन के सापेक्ष ही हम समय की गणना करते हैं। किसकी गणना करते हैं? समय। समझने का प्रयास कीजिएगा, मैं कुछ थ्योरी समझा रहा हूँ, समझने का प्रयास कीजिएगा। लंदन के सापेक्ष हम सभी देशों के समय का मापन करते हैं, सभी देशों को मापते हैं, सभी देशों के समय को मापते हैं। जो देश पूर्वी गोलार्ध में है, ऐसे देश जो पूर्वी गोलार्ध में है, हमेशा याद रखिएगा, ऐसे देश जो कहाँ पर हैं, जो पूर्वी गोलार्ध में है, याद रखेंगे, उनका समय जो होगा, उनका समय लंदन से आगे होता है, उनका समय जो है वो लंदन से आगे होता है, उनका समय जो है वो कहाँ होता है, वो लंदन से आगे होता है। तो जो भी देश पूर्वी गोलार्ध में हमेशा याद रखिएगा प्लस, उनका समय लंदन से आगे होगा, और जो भी देश लंदन से पीछे हैं उनका समय हमेशा लंदन के समय से पीछे होगा। चलिए ठीक है सर, ये तो हमें समझ में आ गया कि यदि कोई देश लंदन से पूरब में है अर्थात पूर्वी गोलार्ध में है तो उसका समय लंदन से आगे होगा, और यदि कोई देश पश्चिमी गोलार्ध में है अगर अर्थात लंदन से पीछे है तो उसका समय लंदन से पीछे होगा। लेकिन सर हमें मालूम कैसे चलेगा कि कोई देश लंदन से आगे है या लंदन से पीछे है? तो मैं कहूँगा प्रत्येक देश की एक मानक रेखा होती है, प्रत्येक देश की एक स्टैंडर्ड टाइमलाइन होती है, प्रत्येक देश की एक मानक रेखा होती है। प्रत्येक देश की क्या होती है? एक मानक रेखा होती है। जैसे भारत, और भारत की मानक रेखा कितनी है? जैसे भारत, और भारत की मानक रेखा है साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट। जैसे भारत और भारत की मानक रेखा कितनी है? साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट। यहाँ पर साढ़े बयासी डिग्री में क्या लगा है? ई, ई मतलब पूर्व है, तो भारत पूर्वी गोलार्ध में है। अगर सर भारत पूर्वी गोलार्ध में है तो अभी आपने कहा कि ऐसे देश जो पूर्वी गोलार्ध में होंगे उनका समय लंदन से आगे होगा, बिल्कुल होगा। बचपन से पढ़ते भी आ रहे हैं कि भारत का समय लंदन से, लंदन से समय साढ़े पाँच घंटे आगे रहता है, प्लस मतलब आगे, साढ़े पाँच घंटे। भारत का समय बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, नहीं पढ़े तो अभी मैं पढ़ाऊँगा आगे चल के कि लंदन से भारत का जो समय है वो साढ़े पाँच घंटे आगे होता है। तो अगर भारत का समय लंदन से आगे है, भारत का समय लंदन से आगे है, और मैंने कहा है कि यदि कोई देश है जिसका समय लंदन से आगे है तो वह कहाँ पर होगा? वह पूर्वी गोलार्ध में होगा। तो चूँकि भारत का समय लंदन से आगे है, इसलिए हम यह भी कह सकते हैं कि भारत पूर्वी गोलार्ध में होगा। तो भारत को अगर हम यहाँ पर बनाना चाहें, अगर भारत को हम यहाँ पर बनाना चाहें, सॉरी, अगर भारत को हम यहाँ पर बनाना चाहें तो कहाँ बनाएँगे? तो भारत को हम यहाँ बना देंगे कि भारत पूर्वी गोलार्ध में है। भारत कहाँ पर है? पूर्वी गोलार्ध में है। तो हमें यहाँ पर एक बात ज्ञात हो गई है, और बात ज्ञात क्या हुई है कि देशांतर रेखा के आधार पर, देशांतर, देशांतर के आधार पर, देशांतर के आधार पर भारत, देशांतर के आधार पर भारत पूर्वी गोलार्ध में है, पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, पूर्वी गोलार्ध में है। देशांतर के आधार पर भारत कहाँ है? तो देशांतर के आधार पर भारत पूर्वी गोलार्ध में है। बोलिएगा, बात क्लियर? तो अक्षांश के आधार पर उत्तरी गोलार्ध में कोई आपसे पूछे कि भारत उत्तरी गोलार्ध में है, कैसे बताएँगे? आप कहेंगे भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा गुजरती है और कर्क रेखा का मान साढ़े तेईस डिग्री एन होता है। एन का मतलब उत्तर है, तो एन का मतलब उत्तर है, अर्थात भारत उत्तरी गोलार्ध में है। कोई आपसे पूछे कि भारत पूर्वी गोलार्ध में है, कैसे स्पष्ट करोगे? आप कहेंगे कि पूर्वी गोलार्ध में जो भी देश होते हैं उनका समय लंदन के समय से आगे होता है। चूँकि भारत का समय लंदन से साढ़े पांच घंटे आगे है, इसलिए हम कह सकते हैं कि भारत जो है उसका समय लंदन से आगे है साढ़े पांच घंटे, इसलिए हम कह सकते हैं कि भारत पूर्वी गोलार्ध में स्थित होगा। बोलिएगा, क्लियर है? इसको लिखिएगा। अब देखिएगा, यहां पर मैंने एक मानचित्र लगाया भारत का। अब भारत की अगर हम बात करते हैं तो भारत कहां पर है? विषुवत रेखा के उत्तर में है। भारत कहां पर है? मान लीजिएगा ये विषुवत रेखा है, मान लीजिएगा ये जीरो डिग्री है, जीरो, तो जीरो डिग्री के ऊपर कहीं एक डिग्री होगा, कहीं दो डिग्री होगा, ये उत्तर में चल रहे हैं, एक डिग्री उत्तर होगा, दो डिग्री उत्तर होगा, तीन डिग्री उत्तर होगा, ऐसे चलेंगे ना, तो कोई ना कोई एक ऐसी अक्षांश रेखा आएगी जो भारत के सबसे निचले पायदान से होकर गुजरेगी, होगी या नहीं होगी? तो कोई ना कोई एक ऐसी अक्षांश रेखा होगी जो भारत के सबसे निचले पायदान से होकर गुजरेगी। तो भारत के सबसे निचले पायदान से होकर, सबसे दक्षिणतम स्थान से होकर जो अक्षांश रेखा गुजरती है उसका मान है आठ डिग्री चार मिनट एन। एन क्यों लगाया गया है? एन इसलिए लगाया गया है क्योंकि अक्षांश रेखा के आधार पर भारत उत्तरी गोलार्ध में है।
तो एक तो यहाँ पर होगी और कोई ना कोई एक ऐसी भी अक्षांश रेखा होगी जो भारत के सबसे ऊपरी वाले भाग से गुजर रही होगी। बिल्कुल होगी सर, है ना, सबसे ऊपरी भाग से होकर गुजर रही होगी। तो यहाँ से जो अक्षांश रेखा गुजरती है सैंतीस डिग्री छह मिनट एन, कि कोई ऐसा तो नहीं समझ रहा है कि सर ये तो दक्षिण भारत का, हाँ ये भारत की दक्षिणी दिशा है, लेकिन हम अक्षांश पढ़ रहे हैं और अक्षांश के आधार पर भारत उत्तरी गोलार्ध में है, इसलिए अक्षांश रेखा जब भी आएँगी भारत में कोई भी, भारत में कोई भी क्षैतिज रेखा खींची जाए, जैसे यहाँ से कर्क रेखा गुजरती है, तो जो भी क्षैतिज रेखाएँ भारत में खींची जाएँगी उन सभी के आगे हम एन लगाएँगे, क्योंकि अक्षांश रेखाओं के आधार पर भारत उत्तरी गोलार्ध में है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन बन गया कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है। भारत का अक्षांशीय विस्तार अगर आपसे पूछा जाए, भारत का अक्षांशीय विस्तार, भारत का याद रखिएगा, भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है। तो भारत के अगर अक्षांशीय विस्तार की बात करते हैं तो आठ डिग्री चार मिनट एन से, आठ डिग्री चार मिनट एन से सैंतीस डिग्री छह मिनट एन तक, एन का मतलब उत्तरी गोलार्ध है, ठीक है। आठ डिग्री चार मिनट एन से सैंतीस डिग्री छह मिनट एन तक भारत का क्या है, भारत का ये अक्षांशीय विस्तार है। सर अगर अक्षांशीय विस्तार है तो कुछ ना कुछ देशांतरीय विस्तार भी होगा, बिल्कुल होगा। देशांतरीय विस्तार की अगर हम बात करते हैं तो देखिएगा, देशांतर में रेखाएँ लंबवत होती हैं, तो कोई एक रेखा होगी जो भारत के सबसे पश्चिमी भाग से होकर गुजर रही होगी, कोई एक रेखा होगी जो भारत के सबसे उत्तरी भाग से, सबसे पूर्व से होकर गुजर रही होगी, ठीक है। तो यहाँ समझने का प्रयास कीजिएगा थोड़ा सा, ये देखिएगा, ये जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री के बाद कहीं एक डिग्री होगा, कहीं दो डिग्री होगा, कहीं तीन होगा, कहीं चार होगा, इस प्रकार से कई सारे होंगे। तो यहाँ पर जो अक्षांश भारत में प्रारंभ होगा उसका मान है अड़सठ डिग्री सात मिनट, और अड़सठ डिग्री सात मिनट से देशांतर भारत का जो है वो अड़सठ डिग्री सात मिनट से प्रारंभ होता है और संतानवे डिग्री ट्वेंटी फाइव मिनट तक। हम ये भी कह सकते हैं कि भारत अड़सठ डिग्री से संतानवे डिग्री अक्षांश देशांतर के मध्य है। हम यह भी कह सकते हैं कि भारत अड़सठ डिग्री से संतानवे डिग्री देशांतर के मध्य है। हम ये भी कह सकते हैं कि भारत आठ डिग्री चार मिनट एन से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य है, है ना। इस प्रकार से बोला जा सकता है। आपसे कहेगा भारत किन देशांतर रेखाओं के मध्य में स्थित है, तो एक देशांतर रेखा अड़सठ डिग्री और एक संतानवे डिग्री। कहेगा भारत किन अक्षांश रेखाओं के मध्य है, एक का मान आठ डिग्री और एक का मान सैंतीस डिग्री, ठीक है, आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट तक।
अब बताइएगा, यहाँ पर जो देशांतर रेखाएँ, इनके आगे हम क्या लिखेंगे? इनके आगे हम ई लगाएँगे। ई क्यों लगाएँगे? क्योंकि देशांतर रेखाओं के आधार पर भारत कहाँ है? क्योंकि देशांतर रेखा के आधार पर भारत, देशांतर रेखा के आधार पर भारत पूर्वी गोलार्ध में, ठीक है? तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, भारत का देशांतरीय विस्तार, भारत का देशांतरीय विस्तार, भारत का देशांतरीय विस्तार। और भारत के अगर देशांतरीय विस्तार की बात करें कि भारत का देशांतरीय विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, तो भारत का देशांतरीय विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, तो अड़सठ डिग्री सात मिनट, अड़सठ डिग्री सात मिनट ईस्ट से, पूर्व से संतानवे डिग्री ट्वेंटी फाइव मिनट पूर्व तक, ईस्ट तक। ई का मतलब पूर्व है, ठीक है। ये भारत के अक्षांश और देशांतरीय विस्तार हैं। लगभग अमूमन हर एक परीक्षा में पूछे जाते हैं, अमूमन हर एक परीक्षा में पूछे जाते हैं आपसे, तो इसको आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, चलिए अब देखिएगा, अभी तक हम लोग क्या पढ़ रहे थे? भारत की स्थिति, और भारत की स्थिति अभी तक हमने ग्लोब में देखी। अब भारत की स्थिति महाद्वीप, हमारे पास सात महाद्वीप है, और अगर महाद्वीपों में बात करते हैं तो भारत एशिया महाद्वीप में है, हम बचपन से पढ़ रहे हैं। भारत एशिया में सबसे महान शक्तियों में से एक है, चीन, जापान, भारत, है ना। तो भारत एशिया महाद्वीप में हम बचपन से पढ़ रहे हैं, लेकिन एशिया महाद्वीप तो बहुत बड़ा है ना। एशिया महाद्वीप में कहाँ है? क्या यह एशिया महाद्वीप के पूर्व में है, या एशिया महाद्वीप के पश्चिम में है, या एशिया महाद्वीप के उत्तर में है, या दक्षिण में, या मध्य में है? तो याद रखना, भारत महाद्वीप में, तो भारत एशिया महाद्वीप के, एशिया महाद्वीप के, एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में स्थित है। एशिया महाद्वीप में तो है, लेकिन एशिया महाद्वीप में कहाँ है? एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में है। तो भारत एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में स्थित है, एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में स्थित है। याद रखिएगा, भारत एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में स्थित है। मतलब हम कह सकते हैं कि भारत एशिया के दक्षिण भाग में स्थित है, या भारत दक्षिण एशिया का देश है। एशिया महाद्वीप के जो दक्षिण में देश है उनको एशिया का, दक्षिण एशिया कहा गया। अब बात आती है क्या सर दक्षिण एशिया के देशों में केवल भारत अकेला है? नहीं, मैं कहूँगा कि दक्षिण एशिया के देशों में भारत अकेला नहीं है, बल्कि भारत के अलावा अन्य देश भी हैं। भारत को छोड़कर सात देश और हैं, यानी भारत को मिला लिया जाए तो कुल मिलाकर आठ देश हैं एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में। और एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में जो ये आठ देश हैं, एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में जो ये आठ देश हैं, इन आठ देशों ने मिलकर अपना एक संगठन बना लिया है, और इनके संगठन को ही नाम दिया जाता है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन।
हर एक परीक्षा में पूछा जाता है। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन एशिया महाद्वीप के दक्षिण में स्थित आठ देशों का संगठन है। मुख्यालय पूछ लेता है कौन कौन से देश हैं, आइएगा तो मैं लिखा देता हूं आपको। दक्षिण एशिया के आठ देशों के समूह को दक्षिण एशिया के दक्षिण एशिया के आठ देशों के समूह को, आठ देशों के समूह को, दक्षिण एशिया के आठ देशों के समूह को दक्षिण आठ देशों के समूह को दक्षिण एशियाई दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन संगठन, ठीक है, संगठन, इसी को शॉर्ट में नाम दिया जाता है दक्षेस, और इंग्लिश में इसी को बोलते हैं SAARC, South Asia Association of Regional Corporation, ठीक है, सार्क। तो दक्षिण एशिया के आठ देशों के समूह को दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, हिंदी में शॉर्ट नेम दक्षेस है और इंग्लिश में सार्क कहा जाता है। समूह को दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन कहते हैं, ठीक है। आठ देश हैं इसके अंतर्गत, मैंने आठ देश लिखा है। आठ देश कौन से हैं? तो एक ट्रिक है, हर एक बैच में लगभग मैं पढ़ाता हूं, ये ट्रिक है M B B S. M B B S से क्या बनते हैं? एमबीबीएस से डॉक्टर बनते हैं सर। एमबीबीएस से क्या बनते हैं? डॉक्टर बनते हैं। और डॉक्टर का कार्य क्या होता है? डॉक्टर का कार्य होता है मरीज का इलाज करना, दर्द से जो मरीज दर्द हो रहा है किसी मरीज को, उस दर्द से निजात दिलाना। और दर्द को इंग्लिश में पेन कहते हैं, पी ए I N है ना, पी ए I N. दर्द को इंग्लिश में क्या कहते हैं? तो दर्द को इंग्लिश में कहते हैं पी ए I N. तो M B B S P A I N से आप दक्षिण एशिया के आठ देशों को याद रख सकते हैं। एम का मतलब मालदीव है, म्यांमार मत लगा लेना, मालदीव है। और मालदीव की, मालदीव कैपिटल अभी लिख देंगे। बी का मतलब बांग्लादेश है, बी का मतलब क्या है? तो बी का मतलब यहां पर बांग्लादेश है। फिर से सर एक बी है, तो इस बी का मतलब भूटान है। एस का मतलब क्या है? तो एस का मतलब यहां पर श्रीलंका है, एस का मतलब श्रीलंका है। पी का मतलब क्या है? तो पी का मतलब है पाकिस्तान, पाकिस्तान। ए का मतलब क्या है? ए का मतलब अफ़गानिस्तान है। अफगान लिख देता हूँ मैं, समझ जाएँगे। चलिए पूरा लिख देते हैं, अफ़गानिस्तान। एफ़ का मतलब अफ़गानिस्तान है, ठीक है, अफ़गानिस्तान। आई का मतलब इंडिया अर्थात भारत है, और एन का मतलब नेपाल। एन का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर एन का अर्थ है नेपाल, ठीक है। यहाँ समझने का प्रयास कीजिएगा। मालदीव की राजधानी, कैपिटल लिख रहा हूँ, मालदीव की राजधानी माले है, एक कैपिटल लिख रहा हूँ मैं। बांग्लादेश की राजधानी पूछी जाए ढाका है। भूटान की राजधानी पूछी जाए थिम्पू है, थिम्पू। श्रीलंका की राजधानी जयवर्धनेपुर है, जयवर्धनेपुर, जयवर्धनेपुर है श्रीलंका की राजधानी, पहले कोलंबो थी। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है, इस्लामाबाद, तो पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। अफ़गानिस्तान की राजधानी काबुल है, अफ़गानिस्तान की राजधानी काबुल है। भारत की राजधानी सॉरी इसको जानते ही होंगे, इंडिया या भारत की राजधानी नई दिल्ली है, और नेपाल की राजधानी बखूबी जानते हैं काठमांडू है, ठीक है। तो ये दक्षेस के आठ देश और उनके सामने उनकी राजधानियाँ लिख दी हैं मैंने, उनके सामने उनकी राजधानियाँ भी लिख दी हैं, आप तो ऐसे बना लीजिएगा। अब देखिएगा जो दक्षेस है, अगर दक्षेस की स्थापना की बात करते हैं कि सर दक्षेस की स्थापना कब हुई, तो दक्षेस की स्थापना हुई थी 1985 में। दक्षेस की स्थापना कब हुई? 1985 में। अगर दक्षेस से आपका मुख्यालय पूछा जाए, देखो स्थापना 1985 में ढाका में हुई थी, 1985 में ढाका में स्थापना 1985 में हुई थी, लेकिन हुई थी ढाका में। और अगर इसका मुख्यालय आपसे पूछा जाए तो इसका मुख्यालय नेपाल की राजधानी और नेपाल की राजधानी काठमांडू में है। मुख्यालय कहाँ पर है? तो मुख्यालय इसका नेपाल की राजधानी काठमांडू में है। कहाँ पर है? नेपाल की राजधानी काठमांडू में इसका मुख्यालय, ठीक है। तो दक्षेस क्या है? दक्षिण एशिया के आठ देश हैं, उनके संगठन को हम दक्षेस कहते हैं। पूछा जाए मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू। स्थापना कब हुई? 1985 में ढाका में। कौन कौन से आठ देश हैं ये बता दीजिएगा। मैं पढ़ा क्या रहा था भारत की स्थिति, ग्लोब पर हम भारत की स्थिति देखें, क्वेश्चन बनेगा ग्लोब पर भारत की स्थिति क्या है, तो अक्षांश रेखा के आधार पर उत्तर में और देशांतर रेखा के आधार पर पूर्व में, तो एक आपको ऑप्शन लिखा मिल जाएगा उत्तर पूर्व। अगर उत्तर पूर्व ऑप्शन नहीं लिखा मिलेगा तो लिखा मिल जाएगा पूर्व उत्तर, है ना। अक्षांश रेखा के आधार पर, अक्षांश के रेखा पर उत्तर में, देशांतर के पूर्व में। मान लीजिएगा देशांतर पहले पूछ ले तो पूरब और अक्षांश बाद में तो उत्तर, ठीक है। उसके बाद अगर हम महाद्वीप की बात करते हैं तो आठ महाद्वीप हैं। आठ महाद्वीपों में से एशिया महाद्वीप जो है, एशिया महाद्वीप में भारत है, और एशिया महाद्वीप के किस भाग में है? तो एशिया के दक्षिण भाग में स्थित है भारत देश महान, ठीक है? भारत देश महान, भारत के साथ साथ आठ देशों ने मिलकर अपना एक संगठन बनाया है जिसको नाम दिया जाता है दक्षेश, और ये वो आठ देश हैं, मालदीव, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका, नेपाल, इंडिया, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान। इनकी राजधानियाँ भी मैंने लिख दी हैं, साथ ही साथ यहाँ पर मैंने क्या लिख दी है, इनके मुख्यालय और कब इसकी स्थापना की गई है, ठीक है? तो आज एक छोटी सी क्लास रही है जिसमें मैंने इंट्रोडक्शन समझाया है, बताया है। सबसे पहले हमने सिलेबस के बारे में चर्चा की थी कि सिलेबस आपको क्या क्या सिलेबस है, क्या क्या आपको पढ़ना है, ठीक है? वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा एल टी ग्रेड जीएस का एक टेलीग्राम है, आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। सूचनाएँ आपको उस पर, जो भी नोट्स है या जो भी सूचनाएँ हैं आपसे एग्ज़ाम से संबंधित, वो सभी सूचनाएँ उसी टेलीग्राम पर आपको प्रेषित की जाएँगी, ठीक है। आज क्लास को यहीं रखते हैं। वीडियो को पढ़ने के बाद, क्लास को पढ़ने के बाद एक बार रिएक्शन जरूर कीजिएगा कि आपको क्लास कैसी लगी, क्लास कैसी लगी, साथ ही साथ आपको समझ में आया नहीं आया, ठीक है। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि किस टॉपिक से आगे मैं आपको पढ़ना प्रारंभ करूं, कि कौन सा टॉपिक है जहां से पढ़ेंगे आप, जहां से पढ़ना ज्यादा पसंद करना चाहेंगे आप लोग, ठीक है। आज क्लास का रहिएगा, जल्दी से प्रवेश प्रक्रिया को पूरा कीजिएगा, उसके बाद नियमित रूप से क्लासें संचालित होने लगेंगी आपकी क्लास में, ठीक है। धन्यवाद।